नमस्कार स्वागत है आपका आज की खबर में और मैं हूँ रितुवेश्ट किसान जिसे हम अन्यदाता कहते हैं जो भीशन गर्मी, कड़सरदी और भारी बारिश सहन करता है और अपने पसीने से खेट सीच कर देता है हमें खुशाली की फसल इसलिए आज की खबर में आज बात अन्यदाता की या फिर कहें खुशाल अन्यदाता की 2019 लोक्तबाद चुनाव से पहले मोधी सरकार ने किसानों को बड़ा तौफा दिया मोधी सरकार ने किसानों से किया अपना पूरा अवादा निभाया है कैबनेट बैशक में सरकार ने खरीट वसल की MSP बढ़ाने का पैसा लिया पैसा इसी खात है कि बड़ोत्री दीते 10 सालों में सर्वाधिक है इसी मसले पर बात करेंगे खात महमानों से लेकिन उससे पहले देखिए यह स्पेशल रिपॉर्ट मोधी सरकार ने कैबनेट बैठक में किसानों के हित में बड़ा फैसला लेते हुए सरकार ने 14 फसलों के MSP में बढ़ोत्री कर दी है जिसके तहत किसानों को अब खरीफ की फसल का डेट गुना MSP किया गया है सरकार का दावा है कि किसानों को फसल की सही कीमत मिलेगी अब किसानों को धान की फसल पर MSP 1750 रुपे प्रती क्विंटिल कर दिया गया है पिछले साल यह 1550 रुपे थी बाजरी की लागत पहले 990 रुपे होती थी लेकिन इसे अब 1950 रुपे प्रती क्विंटिल कर दिया गया है किसानों की नराजगी को दूर करने के लिए केंद सरकार ने खरीफ की सभी 14 फसलों का समर्थन मूले बढ़ाया है अगामी लोकसवा चुनाब को देखते हुए इस फैसले को केंद सरकार के मास्ट स्ट्रोक के तौर पर देखा जा रहा है सरकार ने धान के समर्थन मूले में 200 रुपे प्रती क्विंटिल का इजाफा किया गया है इससे पहले किसानों को दान के लिए 1550 रुपे मिलते थे लेकिन अब इसी के लिए उन्हें 1750 रुपे दिये जाएंगे दावा किया जा रहा है कि इस फैसले से देश के 12 करोड किसानों को फायदा होगा मोदी सरकार का ये फैसला सीधे तोर पर हर्याना, उत्तर प्रदेश, पंजाब, महराश्ट्र, गुजराच समित कई प्रदेशों में सीधा असर दिखाएगा इन राजों में किसानों की संख्या अधिक है और लोग सभा सीटों की भी पिछले हफते गन्ना किसानों से बात करते हुए पिएम मोदी ने ये वादा किया था कि खरीफ सीजन के लिए फसलों के इनपुट कोस्ट के डेट सो फीजदी तक MSP करने की योजना को लाकू किया जाएगा उन्होंने कहा था कि उसे इस हफते होने वाले कैबिनेट बैठक के दौरान मंजूरी दी जाएगी इससे पहले भी मोदी सरकार की तरफ से गन्ना किसानों के लिए रहत दी गई है ब्यूरो रिपोर्ट, फर्स्ट इंडिया न्यूज, जैपुर तो कैबिनेट में जो फैसा लिया उससे किसान संतुष है या नहीं इसी को जानेगे हमारे साथ स्टूडियो में एक खास महमान है किसान नेता फुल सिंग हमारे साथ या पर स्टूडियो में मौझूद है बहुत बहुत स्वागत है आपका फुल सिंग जी पूल्सिंग जी कैबिनेट की व्याथक में यहां पर पैसा लिया है मेस्पी को बड़ा दिया गया है यहां पर क्या इससे आप संतुष रिखते हैं क्या कुछ और भी यहां पर रियाद दी जानी चाहिए थी सरकार को पहले तो सरकार यह बताए कि ना लखरीद की व्यवंषता इनकी प्रापर हैक नहीं है आज तक मेरे किसान ने जो पविधा किया इसको संपूर्ण खरीदरली में सरकार सपल नहीं है मेरा जब आज लशन बेशने के लिए दरदर बठक रहा है यह नुह की चानों काम करेगा 10 तहल States काम सरकार कर दी है दोजार उनीस में अगर इनको किसानों को मत प्राफट करने हैं तो उस चीज को लागू करना पड़ेगा कि उसके खेशे के सियों पे पैदा होता है वहाँ से उस चीज की खरीद कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं यह अगर केंदर सरकार उस चीज को खरी लेती है और जो आज यह 250 या 950 की जो लागत बता रहे हैं वो कमशे कम किसान को यह तो समझाए कि इनकी लागत कैसे ही नुने निकाली है क्योंकि एक अंदरे गामें जानी वारा एक मश्दूर की लागत सुनी सित है पर मेरे किसान की लागत तो सुनी सित है नहीं आज ही मेरा बाजरा अगर मैं वजार से खरी देने जा रहा हूं वीज का वो मेरे को साड़ी तीन सो रुपए किलो मिल रहा है और मेरे बाजरे को 1900 र अबर होती है कोई खरीता ही नहीं है उसका बाव नीचे है उपर है हम फिर आड़तियों के पास वहाई में जाकर लूटते हैं तो उस लूट को रोकने की व्यवस्ता सरकार क्या करने जा रहे है यह बात किसान को समझाए और मार्केट को बताए लेकिन सरकार का तो कहना है कि पूरी व्यवस्ता हमने की है किसान का जो अनाज है किसान की जो फ्वसल है वो खराब ना जाए इसको लेकर पूरी व्यवस्ता की गई है और इसी को लेकर दम भी यहां पर भरा जा रहा है यह चीज अगर सरकार कह लिए मैं केवल एक स्टेट की बात करता हूं इस चीज़ अगर एक स्टेड काम कर रहा है वह मेरे पाड़ोश में मद्यपटेश वह जब वहाओ अंतर होता है वह किसान के खाते में देता है अगर वह चीज पूरे इंदुस्तान में लागो जाती है MSP का जितना अंतर कम में बिकता है में जिन्स बजार में यह खरीदने में सपड़ने होते हैं तो उसके खाते में वह पैसा देने की व्यवस्ता के अंदर सरकार करने जारी है जब तो स्वागत योग यह कदम है अर अगर इन्होंने केवल आंकडा देके हमें बर्मित करके और यह चीज हम हमारे बोटो को कैस करना चाहते है तो मैं यह मानता हूं किसान के साथ पहले वाड़ाई थलावा है नहीं तो नराजगी किस चीज को लेकर है आप लोगों की क्या जो समर्थन मूल है वो यहां पर कम दिया है द्यवस्ता सुचारू नहीं है इसको लेकर पर मुहंग बित्रा था मेरे किसान का सोड़ा सुरूप है 2010 में जब हमने आंदोनी स्टार्ट किया और उस आंदोन के पुरदिश्ते को देखते हुए किसान जागरुकुवार पूरे हिंदुस्तान में इसका मुव्मेंट बना अपनी MSP लेनी का उस चीज को एक लागत का तो किसान को आज तक इनोंने इसाब लगाया है नहीं यह इनकी मर्जी से जो कुछ MSP बना के दे रहे हैं वह भी सुचारू रूप से खरीदेने में आज तक व्यवस्ता हो नहीं पाई चाहिए वह मोधी जी की सरकार हो चाहिए पूरुवतिती जितनी भी सरकारे रही हो पूरी जिन्स खरीदेनी की व्यवस्ता करें जब स्वागतियोग्या है और अगर क्यों आंख़डों तक या अख़वारों तक सुर्कियों तक रहे तो अच्छी बात लिए जी लेकिन जिस व्यवस्ता के आप बात कर रहे हैं कि MSP जो है नाम मात्र एक नमक का काम यहाँ प आप लोगों नहीं क्या यह कमी यह नराजगी अपनी सरकार के सामने रखी कि वह बहतर नहीं हो पा रहे हैं 2010 से हम यह नराजगी जो भी व्यवस्ताव रहते हैं उनके खिलाब उपस्तिती दर्ज कराते रहते हैं और गान्रिवादी तरीके से कराते हैं अब दो मेने पहले की बात है चणे की खरीद हो रही तो चणा हमारा इसलिए ने खरीदा जा रहा था को उसमें प्युड़ा दाना है चोटा दाना है जब मेरी भारत भूमी ने जो दाना मेरे को दिया वही तो मैं बजार में लेके जा रहा हूं अई उसको भी अगर खरीड मेरी सरकारी एजर्ची कर रही हैं और में में एक आए मेरे किशाल के माल को रिज quieres कर रहे हैं मेरा किशाल मज़बूर हो के उसी मट्ड़लीं में उसी माल को 2000 कम्रे। भी बीजिक देखे तो उसे यहां पर मुनापा ही नजर आए। सवर्थन मुल्य को 1.500 प्रतिशत करने का जो वढ़ा किया था। उसको आज प्रादान मंत्री जी ने आर्थिक मामले हम एक मंत्री मंतलिय समीती में एक एतियासिक पेसला करके खरीब की पसलों का समर्थन मुल्ले में डेट सो पृतिशत के वृति की गई है और सबसे बड़ी बात ये है कि आर्थिक मामनों की जो समीति है मंत्री मंडले समीति बनी हुई उसकी सिपार से सभी राज्यों से करसी लाकत का अनुमान करके किसान को फाइदा कैसे हो इसका निर्धार्म करके समीति पेशला करती है और पेशला करने के बाद खर्शी मुल्ले लाकत आयोक के द्वारा MSP की गोस्ट ना की जाती है ये निश्चित रूप से इस बात को साबित करता है कि देश के प्रदान मत्री जी का विजन 2022 किसान के आमदी दुगनी कैसे हो उसमें ये कदम माने मत्री जी का बहुत बड़ा है उनका द्रस्टी कोंड और ये बहुत बड़ा एक कदम है मैं आपको बताना चाहूंगा दस साल पहले कॉंग्रेस के सरकार में जब यूपिया की सरकार थी तब 2089 में MSP के समर्तन मुल्य को बढ़ाने का काम गया और मात्र 155 रुपे अधिक्तम यूपिया की सरकार के द्वारा समर्तन मुल्य बढ़ाया गया आजा दे कित्ते वर्षों बार जबकि आज जिस परकार का समर्तन मुल्य बढ़ा है उसमें लगबग 1400 रुपे तक एक पसल पर मोंग की पसल पर लगबग 1400 रुपे के व्रदी एक एतियासिक व्रदी की गई है जो ऐसा कभी नहीं हो और यदि हम यह देखें कि यह MSP के 50% व्रदी करने के कारण बारत सरकार पर लगबग 33,500 क्रोड रुपे का भारत केंदर सरकार पर इसका आएगा लेकिन यह कल्यानकारी सरकार किसानों के हित में MSWAMINATAN जिनकी 2007 की रिपोर्ट थी उस रिपोर्ट में MSWAMINATAN ने यह सुजाओ सरकार को दिये थे लेकिन बीच में UPA की सरकार ने उस रिपोर्ट को नकारा किया उस पे कोई काम नहीं हुआ उस रिपोर्ट को उपो लागो करने का काम उसमें जिस परकार का ये मांग रखी गई थी आज MS वामे नाथन की रिपोर्ट को पुरा किया गया है ये किसानों के लिए एक बहुत बड़ा वर्दान साबित होगा समर्दन मुल्ले का जहां तक सवाल है आप देखेंगे कि राजस्तान में लगवग 40 लाख हेक्टर के लगव होती है अगर अच्छा मोसम बारिश होती है तो बाजरे की पसल की बुआई होती है और बाजरे की पसल का लागत का जो मुल्ले था वो मुल्ले किसानों को नहीं मिल पाने से किसान हतास रहते थे लेकिन मुझे कहते हैं बहुत कुछी है कि बाजरे में 525 लुपे की बुर्दी की गई है और यदि हम कोटन की बात करेंगे तो 1130 लुपे MSP में बुर्दी की गई है और इसी प्रकार मुंग का जैसा मैंने आपको बताया 1400 लुपे बुर्दी की बुर्दी हुई है मक्का में 255 लुपे की बुर्दी हुई है और मुंग पली में 440 लुपे की बुर्दी की गई है इसी प्रकार सोयविन जो कोटा संभाग में कास्तोर से बोया जाता है 349 रुपे की व्रदी MSP की उसमें की गई है तो मैं समझता हूं राजस्तान के लिए ये जो MSP में व्रदी हुई वो किसानों के लिए एक वर्दान साबित हुई है चोंकि किसान प्रकरतिक आपदाओं से प्रतिवर्स तकलीप में रहता है ओला वरस्टी अतीवरस्टी होती है और यह सब की मांग भी थी किसान संभटन भी यही मांग करते थे MSP में नातन का भी यही नजिरिया था लेकिन भारती यह जनता पार्टी की सरकार ने क्रिशी मंत्री प्रभुलाल सैनी को जिनका कहना है कि मोदी सरकार का यह फैसला अतिहां कि पैसला और किसानों के हित में लिया गया फैसला है जो 2022 तक के लक्ष तक पहुँचाएगा तो फलाल यहां पर वक्तों चला है एक चोटे से ब्रेक का जल्ध हाजर होंके है आपका खुशाल होगा अन्यदाता और इसी पर सवाल यह कि क्या सच में यह अतिहासिक पैसला जो मोदी सरकार के जरीय लिया गया है उसके बाद अन्यदाता खुशाल होगा फुलसिंग हमारे साथ लगातार हमारे स्टूडिय में मौजूद है पुलसिंग जी से पहले हमने कृशी मंतरी प्रभुलाल सैनी जी का वो बयान सुना जिसमें नोंने बताया कि मोदी सरकार का जो फैसला है कितना एतिहासिक है किसानों के हिप में लिया क्या फैसला है और राजिस्थान के किसानों के लिए काफी मददगार यहां पर बताया है कि राजिस्थान के किसानों को सिचाई के लिए पानी उपलब नहीं हो पाता है बारिश नहीं हो पाती है ऐसे में कहीं न कहीं बरदान राजिस्थान के किसानों के लिए है यह बर्दान तो जब होगा ना जब इसकी प्रोपर खरीद आप कर लोगे किसान से अगर वैसे जशे अब पूरो तीस वर्सु में चल रहा है अगर वो ही चलता रहा तो बर्दान साबित कहा होगा क्योंकि आपने गुनीश सो रुपए तो तेह कर दिया बाजरे का भाव भी पर उसकी खरीद की प्रोपर व्यवस्ता तै अभी तक मेरे कृषिवंतरी ने भी नहीं बताई और केंदर सरकार में आर्थिक मामोलों के शलवकार समीरेतिया कबिनेट ने भी नहीं बताई तो जब तक किशान की जिन्स को खरीद की पुक्ता जवस्ता नहीं की जाए या डिफरेंस का पैसा उसको नहीं दिया जाए जब तक किशान को इससे क्या लाव होने वावा मिल्कुल और इसे पर जाद़ जानकारी के लिए हमारे साथ दिल्ली से हमारी समधाता अदिती नागर यहां पर जुः गए है अदिती कैबिनेट की बैठक में फैसा लिया गया अतिहास सिख बताया जा रहा है अन्य दाताओं के लिए क्या कुछ जानकारी इसको लेकर और क्या कुछ कहा गया है इस बैठक में फिलाल देखे सबसे पहले आपको बताएंगे कि ये 2019 की जंग से पहले जब किसानों के लिए इसनी बड़ी राहत है क्योंकि पीम नरिद्रमो भी इस बास को बखुवी जानते हैं कि 2019 की जंग बिना किसानों के साथ लिए नहीं जीती जा सकती और ऐसे में अब किसानों को बड़ा तौपा दे दिया है कैबिनेट की बैठक में किसानों के हित में बड़ा पैसला लेते हुए सरकार में 14 पसलों के MSP को बढ़ोतरी कर दी है कैबिनेट की बैठक में सरकार में घरीफ पसल की MSP बढ़ाने का पैसला लिया था और राजना सिंग जी ने एक एतिहासिक बयान एतिहासिक इस पूरे तमाम सीज को बताते हुए ये कहा कि मैं भी एक किसान परिवादते हूँ और आज तक कोई ऐसी सरकार में आए जिसने किसानों के बारे में इतना सोसा हो और एसे में आपको बढ़ोतरी कम से कम पीचे दथ सालों में तरवादक बढ़ोतरी को बताया जब राजना सिंग जी में बताया और किसानों के लिए आपको एक यह जानकारी देंगे कि इस बात का तखलिय कि जल्दि आपके लिए कुछ किया जाएगा व तो ऐसे में एक ये बड़ा फैसलाज दिया गया है कैबिनेट के जानकारी देए ग्रहमंत्री राजनाट सिंग्र इक कांफेरंटस में यह कहां थि किसानों को अब खरीज की पसल का टेर्ड गुना MSP किया जाए गार राजना तो यह धि का कहना ही कि ना काफी है ये जो मूल बढ़ाया गया है वो ना काफी है जाहर तो पर यह स्ट्राटेजी के तहत है देखे दोहजार निस में अभी एक साल बाती है और उसमें पहले से ही यह प्लैट्फॉर्म क्यार किया जया जब भी कोई कोई यक्टी कोई संगटन नाराज होता है तो अब पुरानी नाराज़की काफी लंबी है तो वो एक जटके में ठीक नहीं हो सकती ऐसे में अभी इतना बड़ा तौफा दे देने के बाद के गन्मा किसान से लेकर और भी कई योजना है अलग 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 राज्यों में अलग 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 सर पर अब जब जाएंग को लेकर ये तमाम जो देशबर में माहल है और उसको राहुल गांदी पखुवी एंड कैश कर रहे हैं इसलिए आज ये इसना बड़ा फैसला देने के बाद इसको इस तरीके से आज कैबिनेट में फैसला हुआ है और भी अभी पार्लिमेंट होने वाली है उसके अलावा भ लिए तो फुल सिंग जी हमारे साथ लगाता है फुल सिंग जी हल्कों इसे अतिहासिक बता रहा है और हो भी क्यू ना चुकि 10 सालों में ये मुल जो है बड़े हैं से पहले किसी सरकार नहीं है पर किसान के लिए नहीं सोचा मोदी सरकार यहां पर सोच रही है कि हर एक साल म , किसानों की जो आय है उसको दोगुना क्या जाएगा में किसान के लिए या तो सफोर्ट यह उस्ordu ए guilt पर से बोली स्टार्ट होगी हमारी जिन्सु की वो कानून मना दिया क्या अगर उस कानून को बना देती हैं तो भी स्वागतियोग्य कदम है इनका और हमारे अभी का तो राजिस्तान में उधारन आए वही अगर आगे होता रहा तो फिर किसान इनके साथ जुननी वाला नहीं है पूरवते जी सरकारों ने जब किसान के साथ दोखा किया तो किसान ने उनके साथ दोखा किया अगर किसान के साथ कोई खड़ा होना जानता है तो किसान उसके साथ खुले में खड़ा होना जानता है पर अगर किसान के साथ कोई भी दोखा करने की कोशिश करता है तो किसान लेकिन हर बार आप लोगों को साथ लेकर तो चला जा रहा है ना यहाँ पर रन वाफी के प्रमांट पत्र भी आपको बाते गए जैसा कि स्वामिनाथन कमेटी की रिपोर्ट लागू करेंगे किसान का संपूर्ण कर्जा माप करेंगे अब हमारे को उमीद थी कि स्वामिनाथन कमेटी की रिपोर्ट जैसे और कमेटी की रिपोर्ट लागू होती है वैसे हमारी रिपोर्ट लागू होगी और वो रिपोर्ट 2015 अगस तो मेरे किसान पर का बी करजा नहीं बसता किसान ही व्यवस्ता के करजा मांगता है तो उस चीज की बात को मोदी जी की बात को सेप्ट करके मेरे किसाने इनको खुला समर्थम दिया खुला मत दिया और उसके बावजूद चार साल तक मोधी जी ने किसान पे ध्यान नहीं दिया आखिरी साल में ये किसानों के ध्यान देने जा रहे हैं पिर में मैं इंसे आज भी निवेदन करा हूं कुछ भी नहीं बिगडा का 2007 से हमारी रिपोर्ट को लागू कर दे हम इंसे रिणमा पी नहीं चाहते हम तो हमारा चाहते हैं का आज तक यतना नुक्सान हुआ उसकी बरपाई मिवस्ता करने जारी है मेरे इसान की यह केवल बाते करके ही हमें है बग्राया पहले देशे कुरोती संकारों ने बैखाया वैस्जी यह बैकने जा रहे हैं या बात में से एको डेर्ट से लागू कर दे जिसे औ उट्ड्येयों के लागू होती है मेरे किसान की लागव कर दूद्य 2600 की करदे है किसान का निखलता हो तो डेले र हिसान के यह मांगते है तो ले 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 जिन्मक्ती की बात हो है यह अब सुम्हेनातर कमिटी का एक मुद्धा इन्हों Oxmmar बाद पकड़ा क्योंकि स्वामिनातर कमेटी ने शिपार्श की थी 2007 में उसके लागत का देड़ परसेंट देने की वह आज कैबिनेट ने दिया यह स्वागति योग है पर मात्र एक पुइंट पकड़ा है उसका उसे पूरी कमेटी की रिपोर्ट को 15 अगस्ट 2007 यह लगू कर दें बहुत अच्छी वात है किसान इनका जगर जगर स्वागत करेगा और अगर केवल बयानमाजी करेंगे तो किसान स्वागत एक बार करता है बार बार देकर देखो गन्ना किसानों को लेकर भी आप पर अधान मंत्री मोदी ने बात रखी उनको भी आपर राहत दी है लेकिन अगर कुल मिलाकर आज के इस एतिहासिक पैसले की बात करें जो दस साल में सरवाधिक हुआ है अब तक किसी सरकार नहीं नहीं सोचा तो इस पैसले को लेकर आप क्या सोचते हैं क्या इससे भी जादा यहाँ पर होना चाहिए था इस मुल्ले को मुल्ले जो है इन्होंने जो किया उसको दरातल पे देने की व्यवस्ता यह कैसे दे रहे हैं यह तो कम से कम मेरे किसान को समझाए क्योंकि मेरा जब मुंग पैदा होगा उसकी खरीज सुनिशित करने का उस गाव में कोई व्यवस्ता देरी है क्या सरकार या फिर मैं वहाई में वर्चोलियों के पास लुटने जाने वाला हूं उस व्यवस्ता पे सरकार को द्यान देरी कि आऊ सकता है और जब वह व्यवस्ता लागू हो जाएगी तो फिर मेरे किसान को ऐसा लगेगा क्वास्तु भी सरकार ने मेरे लिए कुछ किया और अगर वैशे ही के वुल कि लोड़ के लालच में आ गया पर दुबरह उसको आउट भी कर दिया तो मेरा कहना यह है मोदी जी सरकार से कह यह जो बोल रहे हैं वो करने जा रहे हैं जब तो स्वागतियों गया है अब केवल बोला है वो करने भी जा रहे हैं और वो किया भी और इसे के तहत देख सकते हैं कि आज क्याबिनेट की बैठक में एम फैसा भी लिया गया एधिकासिक पैसितलवी लिया गया और लक्ष सीधा यहां पर सरकार का की 2022 तक जो तैय किया गया है कि किसानों की आये को दोगुना करेंगे उसे लक्ष के ओं लेकर आगे अब सरकार बढ़ते ही चली जा रही है बहुत धन्यवाद आपका फुल सिंग जुमार साथ जुड़ने के लिए और इस बुलेटिन में इतना ही लेकिन जाते जाते देखिए टेरी नसर क्यों है पर आप्रे लेकर बार इस जायेल है एं़े